दोस्तों आज का प्रेरख प्रसंग है प्रसन्यता का राज एक बार एक संत एक पहाणी पीले पर बैठे बहुते प्रसंद भाव से सुर्यास्त देख रहे थे तभी दिखने में एक धनवान बेक्ति उनके पास आया और बोला बाबा जी मैं एक बड़ा ब्यापारी हूँ मेरे पास सुक सुविधा के सभी साधन है फिर भी मैं खुश नहीं हूँ आप इतना अभाव ग्रस्त होते हुए भी इतना प्रसंद कैसे है प्या मुझे इसका राज बताएं संत ने एक कागज लिया और उस पर कुछ लिख कर उस ब्यापारी को देते हुए कहा इसे घर जाकर ही खोलना यही प्रसंदता और सुक का राज है सेट जी घर पहुँचे और बड़ी उत्सुकता से उस कागज को खोला उस पर लिखा था जहां सांत और संतोस होता है वहां प्रसंदता खुद ही चली आती है इसलिए सुक और प्रसंदता के पीछे भागने की बजाए जो है उसमें संतोस्ट रहना ही प्रसंदता का राज है तो आपको आज का प्रिद्रिक प्रसंग कैसा लगा कमेंट करके बताईए धन्यवाद